आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. आइए जानते हैं aaj ka panchang.
मित्रों, ओम श्री गणेशाय नमः। आइए जानते हैं बुधवार यानी कि 16 November 2022 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग जानते हैं। हमारा जो भारतीय ज्योतिष पंचांग होता है वो होता है सूर्योदय, सूर्यास्त, चंद्रोदय और चंद्रयास्त पर आधारित। इन्हीं चारों चीज़ों पर पूरा पंचांग हमारा निर्धारित होता है। इसी कारण आप देखेंगे अलग अलग जगह के लिए पंचांग भी अलग अलग होता है। लोग कहते हैं कि कैसे हमारे यहाँ पंचमी इतनी तिथि, लोग कहते हैं कि हमारे यहाँ पंचमी तो इस समय में समाप्त हो गई, लेकिन वहाँ के पंडित जी ने ऐसा बताया नहीं, ऐसा उन्होंने भी ठीक बताया। अलग अलग जगह के लिए अलग अलग मुहूर्त होता है, क्योंकि सूर्योदय और सूर्यास्त बदलते रहते हैं जगह के अनुसार। जितने आप पूरब में जाएंगे उतनी जल्दी सूर्योदय और जितना ही पश्चिम में जाएंगे उतनी ही देरी से सूर्योदय होता है। तो सूर्योदय, सूर्यास्त, चंद्रोदय और चंद्रयास्त पर निर्धारित होता है हमारा पंचांग। जैसा कि आप जानते हैं संस्कृत का ही शब्द है ये, और इसके पांच अंग होते हैं: तिथि, वार, योग, नक्षत्र और करण। इन्हीं पांचों चीज़ों से मिलकर हमारे पंचांग का निर्माण होता है। किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए हमें जरूरत पड़ती है एक सही मुहूर्त की। और मुहूर्त कैसे बनता है? सही तिथि, नक्षत्र, वार, योग, करण, इन सब के सम्मिलित मिश्रण से मुहूर्त बनता है। अच्छे प्रभाव देने वाले चीज़ों को जोड़ने से बनता है। और उन्हीं सभी चीज़ों की संपूर्ण सटीक जानकारी जो कि बुधवार 16 November 2022 के लिए मैं आपके लिए लेकर उपस्थित हूँ। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण पंचांग की जानकारी हो पाए। पंचांग का वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक तो जरूर करें ताकि हमारा भी हौसला बढ़े और हम आपके लिए इसी तरह के अन्य प्रकार के वीडियो भी लाते रहें। और साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश जरूर लिखें, क्योंकि भगवान गणेश सबके ही विघ्नों के हर्ता हैं, आपके विघ्न जरूर हरेंगे। वीडियो पसंद आए, इसी तरह के वीडियो आप आगे भी देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल Dharma Shiksha को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको इसी प्रकार से ज्योतिष से संबंधित, पंचांग से संबंधित, मुहूर्त से संबंधित वीडियो मिलते रहें समय समय पर। आज का संपूर्ण पंचांग आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए हम सभी मिलकर एक बार शुभकामना देते हैं उन लोगों को जिनका जन्मदिन है। आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान गणेश की कृपा से आपके जीवन के सभी प्रकार के बाधाओं का अंत हो। साथ ही साथ जिनका भी आज मैरिज एनिवर्सरी है उन्हें भी मैरिज एनिवर्सरी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान शिव और माता पार्वती की तरह आप दोनों की जोड़ी जो है वो हमेशा यूं ही बनी रहे। साथ ही साथ जो कोई व्यक्ति इस पंचांग को देख रहे हैं यानी कि आप, आपके लिए मैं आज के इनकी मंगलमय होने की कामना भगवान गणेश से करता हूँ। तो इन्हीं शब्दों के साथ आइए चलिए जानते हैं बुधवार 16 November 2022 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग जानते हैं। आज है विक्रम संवत दो हज़ार उन्यासी, शक संवत उन्नीस सौ चौवालीस, कली संवत पाँच हज़ार एक सौ चौबीस। माह मार्गशीर्ष माह, पक्ष कृष्ण पक्ष, ऋतु शरद ऋतु, आयन रहने वाला दक्षिणायन।
तिथि आज अष्टमी रहेगी रात्रि के चार बजकर छत्तीस मिनट तक, तदुपरांत नवमी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज का अश्लेषा रहेगा जो कि शाम के चार बजकर सत्तावन मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत मघा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा जो कि अगले दिन तक चलेगा। करण वालव रहने वाला है दिन के तीन बजकर इकतालीस मिनट तक। तदुपरांत कौलव करण आरंभ होगा जब तक तिथि की समाप्ति न हो जाए, यानी कि चार बजकर छत्तीस मिनट तक कौलव करण रहने वाला है। तदुपरांत कल सुबह में फिर तैतिल करण चलेगा। योग आज का ब्रह्म रहने वाला है रात्रि के बारह बजे तक। ठीक बारह बजे के बाद ऐन्द्र योग आरंभ हो जाएगा। दिशाशूल आज उत्तर दिशा में है। उत्तर दिशा में चिन्हित कर लीजिए, किसी भी खास प्रयोजन से आपको यात्रा नहीं करनी चाहिए। यहाँ पे यात्रा करने से आपको नुकसान होता है किसी भी खास प्रयोजन से, ऐसा नहीं कि यात्रा ही ना करें। अगर यात्रा करना ही पड़ जाए, बहुत जरूरी है, टल नहीं सकता, तो क्या करें, नासिका का जो भी स्वर चल रहा हो आज, नाक में जिधर से भी सांस ले रहे हैं वो वाला पैर अपने मुख्य द्वार से पहले निकालें और अपनी यात्रा आरंभ करें। शुभ खाद्य आज का धनिया रहने वाला है। धनिया का एक दो दाना खाकर भी यात्रा आरंभ करेंगे, किसी नए कार्य को करेंगे, उसमें आपको सफलता लगेगी। चंद्र राशि कर्क है। कर्क राशि में चंद्रमा शाम के चार बजकर सत्तावन मिनट तक विराजित रहेंगे। तदुपरांत चंद्रमा का सिंह राशि में प्रवेश हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज है भैरव अष्टमी का व्रत, साथ ही कालाष्टमी भी आज है। सूर्य राशि की बात करें, सूर्य तुला राशि में, विशाखा नक्षत्र में और सौर माह कार्तिक माह रहने वाला आज। आइए भी एक नजर डालें आज के सूर्योदय और चंद्रोदय की स्थिति पर। सूर्योदय होगा सुबह के छह बजकर चौवालीस मिनट पर, सूर्यास्त शाम के पांच बजकर सत्ताईस मिनट पर होने वाला है। चंद्रोदय होगा रात्रि के बारह बजे और चंद्रयास्त दिन के एक बजकर पांच मिनट पर होने वाला है। आज के ShubhChoghadiya की अगर बात करें तो आज का शुभ समय रहने वाला है दिन के दस बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर पांच मिनट तक। चर समय आज का दिन के दो बजकर छियालीस मिनट से लेकर शाम के चार बजकर छह मिनट तक। लाभ समय आज का सुबह के छह बजकर चौवालीस मिनट से लेकर सुबह के आठ बजकर चार मिनट तक और आज का अमृत समय सुबह के आठ बजकर चार मिनट से लेकर सुबह के नौ बजकर चौबीस मिनट तक रहने वाला है। ये तो थी आज की ShubhChoghadiya. आइए भी एक नजर डालें आज के राहु काल गुलिक काल की स्थिति पर। आज का राहु काल रहने वाले दिन के बारह बजकर पाँच मिनट से लेकर दिन के एक बजकर छब्बीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता नहीं लगेगी, ये एक अशुभ समय होता है। आज के गुलिक काल की बात करें, गुलिक काल एक शुभ मुहूर्त होता है। यह रहने वाले दिन के दस बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर पाँच मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ आप कर सकते हैं, इसमें आपको सफलता लगेगी। अभिजीत मुहूर्त भी एक शुभ मुहूर्त होता है, लेकिन आज चूंकि बुधवार है, बुधवार को अभिजीत मुहूर्त नहीं होता है, तो आज अभिजीत मुहूर्त नहीं है।
विजय मुहूर्त की बात करें तो विजय मुहूर्त दिन के एक बजकर बावन मिनट से लेकर दिन के दो बजकर पैंतीस मिनट तक रहने वाला है। गोधूलि मुहूर्त शाम के पाँच बजकर पंद्रह मिनट से लेकर शाम के पाँच बजकर उनतालीस मिनट तक रहने वाला है। प्रदोष काल की बात करें तो शाम के पाँच बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर रात्रि के आठ बजकर छः मिनट तक रहने वाला है। ब्रह्म मुहूर्त सुबह के चार बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर सुबह के छः बजकर चौवालीस मिनट तक रहने वाला है। तो मित्रों, यहाँ पे मैंने आपको आज का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग बताया है। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।